नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन और पाकिस्तान दोनों को एक बहुत बड़ा और करारा झटका लगा है। खासकर की बात करें चीन की, तो चीन को पैसों का भी नुकसान हुआ है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि चीन की प्रतिष्ठा और खासकर की चीनी हथियारों की दुनिया भर में जो इज्जत है वो अब मटियामेट हो चुकी है। और मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत सारी डिटेल और शुरुआत से पूरा मामला आपको बताऊंगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को तुरंत शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग चीन और पाकिस्तान के jf17 नाम के लड़ाकू विमान के बारे में तो जानते ही होंगे। दरअसल ये लड़ाकू विमान वैसे तो चीन का है, लेकिन इसके कुछ पार्ट पाकिस्तान में असेंबल होते हैं और इसीलिए इसे पाकिस्तान कहता है कि ये हमारा पाकिस्तान मेड लड़ाकू विमान है। अब कहानी कुछ ऐसी है कि पाकिस्तान और चीन दोनों मिलकर इसे कुछ देशों में एक्सपोर्ट भी करते हैं, खास करके उन देशों में जिनका मिलिट्री बजट काफी कम होता है, जैसे कि नाइजीरिया, अफ्रीका के कुछ देश। लेकिन इस लड़ाकू विमान का जो सबसे बड़ा खरीदारक और ऑपरेटर देश है वो है म्यांमार। म्यांमार के पास सबसे ज्यादा jf17 लड़ाकू विमान है और आने वाले समय में म्यांमार की प्लानिंग ये थी कि कुछ और संख्या में वो इसे खरीदेगा। ऐसे में चीन पाकिस्तान को इससे फाइनेंशियल बेनिफिट भी मिलता और साथ ही चीन के हथियारों की दुनिया भर में इमेज भी सुधरती कि जी एक बार इस्तेमाल करने के बाद बाकी देश बार-बार चीनी हथियारों के ऑर्डर देते हैं, जिससे कि चीन के दूसरे हथियार भी बिकते। लेकिन उससे पहले ही अब चीन पाक को एक करारा झटका लग चुका है। दरअसल खबर कुछ ऐसी आई है म्यांमार से कि म्यांमार की वायुसेना jf17 की ज़्यादातर लड़ाकू विमानों को अब Grounded कर चुकी है, यानी कि वो लड़ाकू विमान उड़ने की अवस्था में नहीं है और इसीलिए वो सभी अब ग्राउंड बेस पर पड़े पड़े सड़ रहे हैं। और इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, तो इसमें मेन इशू बताया जा रहा है एयर फ्रेम का। कहा यह जा रहा है कि jf17 का जो एयर फ्रेम है, जिस तरीके से कारों के अंदर चैसिस होता है ना, ठीक उसी तरीके से लड़ाकू विमानों के अंदर एयर फ्रेम होता है। उस एयर फ्रेम में यानी कि मेन ढांचे में कई सारे फ्लॉज और कमियां पाई गई हैं। इसके अलावा इस लड़ाकू विमान के अंदर जो इंजन लगा है वो रूसी इंजन है। वो इंजन बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी का है, उसमें भी ढेर सारे इशू है। बताया जा रहा है कि चलते वक्त लड़ाकू विमान से स्मोक निकलता है, यानी कि धुआं निकलता है। इसके अलावा भी कई सारी टेक्निकल डिफिकल्टीज हैं और उससे भी बड़ा मेन इशू है स्पेयर पार्ट का। म्यांमार की वायुसेना को समय पर पाकिस्तान और चीन की तरफ से स्पेयर पार्ट उपलब्ध नहीं कराए जा सके हैं। ऐसे में म्यांमार की सेना को मजबूरी में उन्हें Grounded करना पड़ा और अब वो पड़े पड़े सड़ रहे हैं और जो उनकी परेशानियां थोड़ी थोड़ी थी अब वो इतनी बढ़ चुकी हैं कि स्पेयर पार्ट चेंज करने से भी वो नहीं सुधरने वाली। ऐसे में मिलियंस ऑफ़ डॉलर म्यांमार की वायुसेना के पानी में ऐसे ही बह गए। लेकिन ये पाकिस्तान और चीन के लिए इससे भी बड़ा झटका है। क्यों? क्योंकि इससे दुनिया भर में अब इमेज ये जा रही है कि अगर आप चीन के हथियार खरीदेंगे ना तो फिर आपको बाद में सर्विस नहीं मिलने वाली। स्पेयर पार्ट लेने में दिक्कत होगी। इसके अलावा डिज़ाइन और मेन एयर फ्रेम में बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी होते हैं इनके हथियारों में। ऐसे में इन हथियारों से तौबा करना ही बेहतर है। और इसीलिए बताया जा रहा है कि बहुत सारे देश चीनी हथियारों के ऑर्डर भी कैंसिल कर सकते हैं, क्योंकि इनकी जो आफ्टर सेल सर्विस है, वो बहुत ही ज़्यादा घटिया स्तर की है। वहीं बताया यह भी जा रहा है कि म्यांमार ने भी फ़िलहाल ये फैसला कर लिया है कि वो और ज़्यादा जे एफ़ सेवनटीन नहीं खरीदने वाला, इसकी जगह वो दूसरे अल्टरनेटिव पर ध्यान देगा। वहीं बात करें भारत के लिए तो ये तो भारत के लिए सोने पर सुहागा हो चुका है, क्योंकि भारत को फ्री की पब्लिसिटी मिल चुकी है। क्योंकि जो ये jf17 है, इसे भारत के तेजस से कंपेयर किया जाता है। हालाँकि तेजस इससे काफ़ी सुपीरियर है, अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ आता है, लेकिन फिर भी ये इसी कैटेगरी में रखा जाता है। और जब ज़्यादातर देश jf17 को लेने का विचार छोड़ेंगे तो वहाँ पर एक ही ऑप्शन बचा होगा, वो है भारतीय तेजस का। ऐसे में भारत के लिए एक अच्छी एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटी भी है। हालाँकि आपका इसके बारे में क्या मानना है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much watching video.